तीन लोक से न्यारी मथुरा नगरी में यमुना तट स्थित शिव मंदिर पर विजयदशमी के अवसर पर लंकेश रावण की पूजा की गई। वहीं सारस्वत समाज के लोगों ने रावण के पुतला दहन का जमकर विरोध किया।
आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि को भगवान श्री राम ने अयोध्या पर, लंका पर विजय प्राप्त कर उन्होंने जो विजयदशमी के रूप में मनाते हैं, तो आप देखते हैं पूरे देश विदेश में इस अवसर पर रावण का पुतला दहन किया जाता है। जगह जगह रामलीलाएं होती हैं और दशमी के दिन रावण का वध कर फिर रावण का पुतला दहन किया जाता है। लेकिन मथुरा तीन लोक से न्यारी है, यहाँ सब कुछ अपने आप में अलग होता है। तो आप देख रहे हैं जहाँ लोग रावण का वध कर उसका पुतला दहन की तैयारी कर रहे हैं, वहीं मथुरा में पवित्र यमुना के तट पर शिवजी के मंदिर पर यहाँ रावण की पूजा की गई है और रावण का स्वरूप बनाकर उन्होंने आके भगवान शिव की आराधना की, पूजा की। और यहाँ एक समाज के लोगों ने इस जो रावण दहन की जो परंपरा है, जो प्रचलन है, उसका विरोध किया है और उन्होंने मांग की है कि रावण के पुतला दहन का विरोध सरकार द्वारा, कानून द्वारा बंद होना चाहिए। इसके पीछे वजह क्या है, आइए जानते हैं। यहाँ तमाम लोग मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। आपका शुभ नाम?
ओम वीर सारस्वत।
ओमी जी, आज जो ये रावण का स्वरूप बनाया है और समाज के लोग इकट्ठा, आप किस समाज से ताल्लुक रखते हैं?
हम लंकेश की समाज से ही ताल्लुक़ रखते हैं और हम सारस्वत हैं, वो उनके हम वंशज हैं। हम एक ही बात कहते हैं समाज के लोगों से, जिन लोगों के द्वारा रावण का पुतला दहन किया जाता है वह भगवान श्री राम के योग्य नहीं है। अगर भगवान श्री राम के योग्य राम जैसा कोई व्यक्ति रावण का प्रतिवर्ष पुतला दहन करे तो हमें कोई गम नहीं है, लेकिन जब भगवान श्री राम ही नहीं है तो ऐसे में रावण का पुतला दहन करने वाले लोगों को दूर हट जाना चाहिए। यह दशानन का अपमान है। भगवान श्री राम ने लंकेश को अपना आचार्य माना था। लंका पर विजय प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं एक यज्ञ के माध्यम से रामेश्वरम में महादेव जी की स्थापना कराई थी और जिसमें स्वयं आचार्य रावण बने थे और उन्होंने अपनी ईमानदारी और निष्ठा से आचार्य व्रत को निभाया और उन्हें आशीर्वाद लंका पर विजय प्राप्त करने का दिया था। ऐसे महान व्यक्ति का जो स्वयं पर विजय प्राप्त करने का अपना धर्म निभाते हुए आशीर्वाद दे रहा है, उस व्यक्ति का अपमान करना भगवान श्री राम का अपमान करने से भी बड़ा पाप है। मैं समझता हूँ समाज के लोगों को भगवान श्री राम का अगर सम्मान करना है तो पुतला दहन करना बंद कर देना चाहिए, क्योंकि पुतला दहन एक कुप्रथा है।
तो इससे जो और आप पुतला दहन को लेकर आप कोर्ट में भी गए ना, न्यायालय की शरण?
न्यायालय में हम लगभग आज से सत्रह अठारह साल पहले जिला न्यायालय में गए, उसके बाद दो वर्ष पहले हम एनजीटी में गए, लेकिन कोई सफलता हमें पुतला दहन पर रोक लगाने के संबंध में अभी प्राप्त नहीं हुई है। आगे का लक्ष्य हमारा सुप्रीम कोर्ट है। आगामी समय में हम सुप्रीम कोर्ट में इस संबंध में याचिका दाखिल करेंगे और पुतला दहन की मांग को बंद कराने के लिए उच्चतम न्यायालय में मांग रखेंगे।
तो कहीं पर रावण का मंदिर या रावण की प्रतिमा लगाने का भी आपका कोई संकल्प है?
महाराज दशानन की भव्य प्रतिमा अगली वर्ष तक इसी स्थल पर लग जाएगी, जहां लगभग हम पंद्रह बीस वर्षों से लगातार पूजा करते आ रहे हैं। भगवान महादेव का ये वही तट है, वही स्थान है जहां उनका ये सिद्ध स्थल है। यहाँ अगली साल तक महाराज दशानन की प्रतिमा लग जाएगी।
उत्तर प्रदेश सरकार से भी भगवान राम के जन्मस्थली अयोध्या में भी आपने कोई प्रतिमा की मांग की है?
हमारी प्रमुख मांग बड़ी लंबे समय से है, जब से अयोध्या में राम मंदिर बनने का निर्णय आया है और मंदिर निर्माण के लिए सरकार सजग हुई है, हमने उसी समय पर माननीय प्रधानमंत्री जी को पत्र लिख करके मांग की है, जिस तरह से भगवान श्री राम का भव्य मंदिर अयोध्या में बन रहा है, ठीक उसी तरह से भव्य प्रतिमा दशानन की भी अयोध्या में बननी चाहिए, जिससे भगवान श्री राम का भी सम्मान बढ़ेगा और उनके आचार्य की अगर प्रतिमा सामने होगी तो उनकी आत्माओं को भी अच्छी शांति मिलेगी।
तो देखा जी, ओमवीर जी ने पूरी जो उनके समाज की जो मांग है उसके पीछे वजह क्या है उसको स्पष्ट किया कि भगवान राम के जो सबसे बड़े उपासक भी कहे गए हैं रावण, और उन्होंने कहा कि रावण ब्राह्मण थे, विप्र थे और उसी के साथ विद्वान थे, और उनकी विद्वता को भगवान श्री राम ने सम्मान दिया। लंका पर विजय से पूर्व जब रामेश्वरम की स्थापना की तो भगवान श्री राम ने वहाँ आचार्य के रूप में रावण को ही बुलाया था, रावण को सम्मान दिया और उनको आचार्यत्व का प्रदान किया। लेकिन आज उन्होंने बताया उमर जी ने कि आज वही समाज, वही भारत के लोग रावण का पुतला दहन कर रावण का अपमान कर रहे हैं, और जिसको भगवान श्री राम ने सम्मानित किया हो उसका अपमान करना, इनका कहना है कि वो भगवान श्री राम का ही अपमान है। इसलिए पिछले दो दशक से यमुना के तट पर यहाँ शिव जी की पूजा होती है, उसके बाद राम की पूजा होती है, राम की आरती उतारी जाती है, और आप देख रहे हैं और उनके समाज के लोग रावण का ही स्वरूप धारण कर यहाँ पर पूजा करने आते हैं। आ, आपका शुभ नाम?
मेरा नाम कुलदीप अवस्थी।
कुलदीप जी, आज रावण के स्वरूप में है तो क्या भाव और क्या अपना संकल्प लेकर आए हो?
हम संकल्प यही लेके आए हैं कि माननीय योगी जी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से हमारा यही आग्रह है, अयोध्या में जो राम मंदिर का भव्य निर्माण हो रहा है, उसी जगह एक रावण की भी मूर्ति की स्थापना की जाए, क्योंकि राम का अवतार सिर्फ रावण के लिए हुआ था और राम और रावण को एक दूसरे के कारण ही जाना जाता है।
देखा उन्होंने भी जो मांग की है उत्तर प्रदेश सरकार से कि रावण की प्रतिमा बने और रावण का पुतला दहन बंद हो, और वास्तव में जो भगवान श्री राम ने रावण का जो वध किया उससे उन्होंने एक संदेश दिया था कि जो बुराइयां हैं उनका अंत किया जाए, जो अधर्म है उसका उन्होंने अंत किया। तो अगर हमें अपने अंदर छिपी बुराइयों को और अधर्म को दूर करें तो निश्चित रूप से जो राम भगवान ने जो एक लोगों को एक दिशा दी और एक उन्हें एक समझ दी कि आप समाज के भीतर छिपी जो बुराइयां हैं और जो अधर्म व्याप्त है उसको दूर करें, ना कि पुतला दहन। पुतला दहन करने से और ये सारस्वत समाज के लोगों को पीड़ा होती है। उन्होंने इसी को लेकर ये संकल्प उठाया है और पिछले दो दशक से लगातार इसी तरह से यहाँ रावण की पूजा होती है, पुतला दहन का विरोध करते हैं। अब देखना ये है कि जो सरकार से और कानून में भी वो मांग कर रहे हैं और समाज से भी मांग कर रहे हैं कि इस तरह से पुतला दहन कर आप अपने आराध्य भगवान श्री राम का ही अपमान करते हैं, तो इनकी इस मांग का समाज पर कितना असर पड़ता है। Gnine news के लिए कैमरा पर्सन रिंकू वर्मा के साथ सुशील गोस्वामी, मथुरा।